Hello guys, this is Shahraj Khatik. तो चलो डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं कि फॉर्म कैसे फिलअप करें ताकि आपका एडमिट कार्ड आ सके। तो गाइस आप देख सकते हो ये फॉर्म है। सो ये कैसे फिलअप करना है ये आप देख लीजिए। सबसे पहले application for the post MTS, इसमें आपका पोस्ट डालना है, आपका जो भी हो, एस एच के एस हो, एल डी सी हो या मेस स्टाफ हो। इन यूनिट यूनिट में आपको एड्रेस डालना है कि आप कौन से एयरफोर्स स्टेशन को ये फॉर्म भेज रहे हो। Then post apply for multitasking staff, okay. Name of candidate, आपको नेम आप, आपका नेम ब्लॉक लेटर में डालना है, जो भी आपके एसएससी मार्कशीट पे हो। आपके पापा का पूरा नाम, पूरा फॉर्म आप कैपिटल लेटर में ही फिल कीजिए, okay. Then date of birth, date of birth डालने आपके, और आपको उसके साथ आपका बर्थ सर्टिफिकेट भी अटैच करना है विथ सेल्फ अटेस्टेड, या फिर आप आपका टेंथ का सर्टिफिकेट भी लगा सकते हो, okay. Then age as on the date, last date, okay. तो आपको W W W dot calculator dot net पर जाकर आपका एज कैलकुलेटर करना है और उस जगह इस फॉर्म की लास्ट डेट पर आपको एज कैलकुलेट करना है। इस फॉर्म की लास्ट डेट है तेईस अगस्त, ओके। तो आपको यहाँ आपका पूरा एड्रेस डालना है, दोनों जगह पे सेम ही एड्रेस डालना, एक्नॉलेजमेंट लेटर पर भी और यहाँ पर भी, okay. Then caste OBC, आपकी जो भी जो जो भी आपकी कास्ट है वह यहाँ मेंशन कीजिए, जनरल हो, एससी हो, एसटी और उसका सर्टिफिकेट भी अटैच कीजिए। और हाँ, बहुत से लोग, बहुत से बच्चे कंफ्यूजन होते हैं कि सर्टिफिकेट सेंट्रल का लगाना है या स्टेट का। सो गाइज, अगर आपके पास स्टेट का सर्टिफिकेट हो तो आप उसके साथ नॉन क्रीमी लेयर अटैच कीजिए, ओके। और आपके पास सेंट्रल का हो तो आपको नॉन क्रीमी लेयर की ज़रूरत नहीं, okay. So next educational qualification, जो भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो, अगर अभी एमटीएस के लिए, मैं स्टाफ के लिए टेंथ हो या ट्वेल्थ हो। नेक्स्ट एनी अदर क्वालिफिकेशन, अगर आपका डिग्री हुआ हो, ग्रेजुएशन हुआ हो या किसी भी टाइप का डिप्लोमा हुआ हो, वो यहाँ आप मेंशन कर सकते हो, ओके। हैंडीकैप्ड नो, टेक्निकल, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस हो एक्स्ट्रा में कोई टेक्निकल का तो आप वो भी यहाँ मेंशन कर सकते हो। डोमिसाइल में आपका स्टेट लिखना है, जो भी आपका स्टेट हो वो डोमिसाइल में लिखिए और डोमिसाइल आपको कंपलसरी अटैच करना ही है, ओके। देन सिग्नेचर, डेट में आप जब भी फॉर्म फिल करोगे तब का डेट आपको डालना होगा, ओके। नेक्स्ट आते हैं एक्नॉलेजमेंट लेटर पर, आपको post of MTS form, पूरा फॉर्म कैपिटल लेटर में ही भरना क्योंकि फॉर्म अच्छा दिखता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात फ़ोटो की आती है, फ़ोटो के पीछे आपको साइन करना है और फ़ोटो लगाने के बाद एक छोड़ थोड़ा पेपर पर और फ़ोटो पर ऐसी साइन आई, ऐसा आपको साइन करना है दोनों जगह, ऊपर भी यहाँ पर भी और नीचे पर भी। ओके, सो आते हैं नेक्स्ट। इस फॉर्म की लास्ट डेट है तेईस अगस्त, आपको तो पता होगा। तो मैंने बात की एज कैलकुलेटर कैसे कर, तो ये वेबसाइट है, आप यहाँ से एज कैलकुलेट कर सकते हो। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात, कितने लिफाफे लेने हैं आपको? दो लिफाफों की ज़रूरत है, एक बड़ा वाला और एक छोटा वाला, ताकि छोटा वाला बड़े में जा सके। इस हिसाब से आपको लिफाफे लेने हैं। और आगे चलते हैं, डॉक्यूमेंट कौन से लगाने हैं। सबसे पहले बड़े लिफाफे में आपको आपका application form, बर्थ सर्टिफिकेट, अगर वो ना हो तो टेंथ का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। उसके बाद कैटेगरी मैंने आपको बताया ही, सेंट्रल का हो तो आप सेंट्रल का लगाओ, अगर स्टेट का हो तो स्टेट के साथ नॉन क्रिमिनल लगा दीजिए। ओके, फिर आते हैं मार्कशीट, आपका टेंथ का और ट्वेल्थ का मार्कशीट लगा दीजिए। टेंथ का भी हो तो चलेगा, कोई कंपलसरी नहीं। एडिशनल क्वालिफिकेशन में आपका जो भी डिग्री, डिप्लोमा या ग्रेजुएट हुआ हो तो आप वो लगा सकते हो, जो भी आपने फॉर्म में मेंशन किया है। डोमिसाइल कंपलसरी स्टेट के लिए। देन आधार कार्ड। इन सभी फॉर्म पर आपको आपका सेल्फ अटेस्टेड करना होगा, आपका नाम और सिग्नेचर कर दीजिए सब जेरोक्स पर, और वो फोल्ड करके बड़े लिफाफे के अंदर डाल दीजिए। ओके, सेकंड आते हैं छोटे लिफाफे में। छोटे लिफाफे में आपको एक्नॉलेजमेंट लेटर इसके अंदर फोल्ड करके डालना होगा, और छोटे लिफाफे के ऊपर आपको टेंथ रुपीज़ का स्टैम्प या टिकट लगाना होगा, या आप कोर्ट फीस स्टैम्प लगाए या फिर पाँच पाँच रुपये वाले दो टिकट भी लगा सकते हो। ओके, और उसके ऊपर आपका परमानेंट एड्रेस डाल दीजिए, जो भी आपने application form में फिल किया हो। ओके, तो आप देख सकते हो बड़े लिफाफे के ऊपर आपको क्या लिखना है। सबसे पहले application for the post of M T S and category O B C. Okay, then from, from मतलब आपका एड्रेस आएगा, और टू में जहां आप भेज रहे हो वहां का एड्रेस। ओके, और टू आप लिफाफे के पिछली साइड भी लिख सकते हो, कंपलसरी नहीं है कि आप ऊपर ही लिखो, पीछे भी आप टू करके लिख सकते हो। ओके, और सबसे मेन बात, छोटे लिफाफे के ऊपर दस रुपये का स्टैंप लगाइए और आपका एड्रेस डाल दीजिए, और ये छोटे वाले लिफाफे को बड़े लिफाफे के अंदर डाल दीजिए और गम लगाकर पोस्ट ऑफिस में दे दीजिए। उसके बाद आप देख सकते हो लास्ट वाली वैकेंसी जो थी 1500 वाली, उसमें हमने बहुत से बच्चों का फॉर्म फिल करके भेजा था, बहुत से लोगों का कॉल लेटर आया था। सो आप देख सकते हो। तो फॉर्म अच्छे से भरिए, कुछ भी क्वेरीज हो तो मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर दीजिए, मैं आपके लिए हाजिर हूँ। ओके, और ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा। आई होप इसका यूज़ हो आपको, और आपके दोस्त के साथ भी वीडियो शेयर कीजिए।